एक दिन भीखू भाई का मन नारियल खाने का हुआ। ताजा, मुलायम, कसा हुआ शक्कर के साथ। हम्म, उसके बारे में सोचते ही भीखू भाई ने अपने होठों को चटकारा।
हम्म, वाह, क्या मीठा मीठा सा स्वाद होगा।
लेकिन एक छोटी सी समस्या थी। घर में तो एक भी नारियल नहीं था।
ओहो, अब मुझे बाजार जाना पड़ेगा।
उन्होंने अपनी पत्नी लाभूबेन से कहा। लाभूबेन अपने कंधे उचकाकर बोली,
खाना है तो जाना है।
एक समस्या और थी। भीखू भाई ने कहा।
पैसे खर्च करने पड़ेंगे।
लाभूबेन बोली,
हाँ, पैसे तो खर्च करने पड़ेंगे।
अब तक तो तुम्हें पता लग गया होगा कि भीखू भाई जरा कंजूस थे। वे सीधे खेत में बूढ़े बरगद के नीचे जाकर बैठ गए और सोचने लगे।
क्या करूँ? मैं क्या करूँ?
मगर नारियल खाने के लिए जी ऐसा ललचाया कि वे जल्दी घर वापस लौटकर लाभूबेन से बोले,
अच्छा, मैं बाजार तक हो आता हूँ। पता तो चले कि नारियल आजकल कितने में बिक रहे हैं।
जूते पहनकर छड़ी उठाकर भीखू भाई निकल पड़े।
हम्म? <laughs> हम्म।
बाजार में लोग अपने-अपने कामों में लगे थे। भीखू भाई ने इधर कुछ देखा, उधर कुछ उठाया और दाम पूछा। देखते पूछते वे नारियल वाले के पास पहुँच गए।
ए नारियल वाले, नारियल कितने में दोगे?
भीखू भाई ने पूछा। नारियल वाले ने कहा।
बस दो रुपए में काका।
बस दो रुपए।
भीखू भाई ने आँखें फैलाकर कहा।
बहुत ज्यादा है, एक रुपए में दे दो।
नारियल वाले ने कहा।
ना जी ना, दो रुपए सही दाम, ले लो या छोड़ दो।
ठीक है ठीक है।
भीखू भाई बड़बड़ाए।
अच्छा तो बताओ, एक रुपए में कहाँ मिलेगा?
नारियल वाले ने कहा,
यहाँ से थोड़ी दूर जो मंडी है वहाँ शायद मिल जाए।
सो भीखू भाई उसी तरफ़ चल पड़े।
चलो देख लेते हैं।
वे अपने आप से बोले,
<laughs> टहलने का एक मौका है और रुपए भर की बचत भी हो जाएगी।
खुशी से घुरघुराते भीखू भाई ने छड़ी को ज़मीन पर थपथपाया।
हम्म?
प्याज ले लो, टमाटर ले लो, गाजर ले लो, मूली ले लो, मूली ले लो।
हाँ भैया, ये आलू आलू क्या भाव दिए? हम्म।
मंडी में कोलाहल फैला हुआ था। व्यापारियों की ऊंची-ऊंची आवाज़ें गूंज रही थीं।
बटाटा आलू, बटाटा आलू, कांदा प्याज, कांदा प्याज, का
गाजर गाजर गाजर।
गोभी बंद गोभी, गोभी बंद गोभी।
आलू गोभी टमाटर ले लो।
माथे का पसीना पोंछकर भीखू भाई ने इधर-उधर ताका। नारियल वाले को देखकर पूछा,
अरे भाई, एक नारियल कितने में दोगे?
सिर्फ़ एक रुपया काका।
नारियल वाले ने जवाब दिया।
जो चाहो ले जाओ जल्दी।
शूच है भाई।
भीखू भाई ने कहा,
ये क्या, मैं इतनी दूर से आया हूँ और तुम पूरा एक रुपया मांग रहे हो। <laughs> पचास पैसे काफी हैं। मैं इस नारियल को लेता हूँ और तुम <laughs> ये लो, पकड़ो पचास पैसे। हैं?
नारियल वाले ने झट भीखू भाई के हाथ से नारियल को छीन लिया और बोला,
माफ़ करो काका, एक रुपया या फिर कुछ नहीं।
लेकिन भीखू भाई का निराश चेहरा देखकर बोला,
बंदरगाह पर चले जाओ, हो सकता है वहाँ तुम्हें पचास पैसे में मिल जाए।
भीखू भाई अपनी छड़ी से टेक लगाकर सोचने लगे।
आखिर पचास पैसे तो पूरे पचास पैसे हैं। <laughs> वैसे भी मेरी टांगों में अभी भी दम है।
पैरों को घसीटते हुए भीखू भाई चलने लगे।
हर दो कदम पर रुककर जेब में से बड़ा सफेद रुमाल निकालकर वे अपना पसीना पोंछते। सागर के किनारे एक नाव वाला बैठा था। उसके सामने दो चार नारियल पड़े थे।
अरे भाई, एक नारियल कितने में दोगे?
भीखू भाई ने पूछा और कहा,
ये तो आ, काफ़ी अच्छे दिखते हैं, हैं?
काका, ये कोई पूछने वाली बात है? अ, केवल पचास पैसे।
नाव वाले ने कहा।
पचास पैसे?
भीखू भाई मानो हैरानी से हक्के बक्के हो गए।
हैं? इतनी दूर से पैदल आया हूँ, इतना थक गया हूँ और तुम कहते हो पचास पैसे? मेरी मेहनत बेकार हो गई। ना भाई ना, पचास पैसे बहुत ज़्यादा हैं। मैं तुम्हें पच्चीस पैसे दूँगा। ये लो, रख लो।
ऐसा कहते हुए भीखू भाई झुककर नारियल उठाने ही वाले थे। नाव वाले ने कहा,
नीचे रख दो, मेरे साथ कोई सौदा वौदा नहीं।
हैं? हैं?
जब उसने भीखू भाई की ओर ध्यान से देखा तो जरा ठंडे दिमाग से बोला,
सस्ते में चाहिए? नारियल के बगीचे में चले जाओ, वहाँ ढेर सारे मिल जाएँगे मनपसंद दाम में।
हैं? हैं?
भीखू भाई ने फिर अपने आप को समझाया।
इतनी दूर आया हूँ, अब बगीचे तक जाने में हर्ज ही क्या है?
सच बात तो ये थी कि वे काफी थक चुके थे, मगर 25 पैसे बचाने के ख्याल से ही उनमें फुर्ती आ गई। भीखू भाई ने सोचा,
दो गुना ज़्यादा चलना पड़ेगा, पर चार आने बच भी तो जाएँगे। और फिर कोई भी चीज़ मुफ़्त में कहाँ मिलती है?
भीखू भाई नारियल के बगीचे में पहुँच गए। वहाँ के माली को देखकर उससे पूछा।
ये नारियल कितने में बेचोगे?
माली ने जवाब दिया।
<laughs> जो पसंद आए ले जाओ काका, बस पच्चीस पैसे का एक। देखो कितने बड़े बड़े हैं।
हे भगवान, पच्चीस पैसे! पूरा रास्ता पैदल आने के बाद भी जूते घिस गए, पैर थक गए और अब पैसे भी देने पड़ेंगे। मेरी बात मानो, एक नारियल मुफ़्त में ही दे दो। हाँ, देखो मैं कितना थक गया हूँ।
भीखू भाई की बात सुनकर माली ने कहा,
अरे काका, मुफ़्त में चाहिए ना? ये रहा पेड़ और वो रहा नारियल। पेड़ पर चढ़ जाओ और जितने चाहो तोड़ लो, वहाँ नारियल की कोई कमी नहीं है। पैसे तो मेरी मेहनत के हैं।
सच?
हाँ
जितना चाहूँ ले लूँ।
हाँ हाँ,
ओ!
भीखू भाई तो खुशी से फूले न समाये।
मेरा यहाँ तक आना बेकार नहीं गया।
<laughs> उन्होंने जल्दी-जल्दी पेड़ पर चढ़ना शुरू कर दिया। पेड़ पर चढ़ते-चढ़ते भीखू भाई ने सोचा,
बहुत अच्छे। मेरी तो किस्मत खुल गई। जितने नारियल चाहे तोड़ लूँ और पैसे भी न दूँ। क्या बात है।
भीखू भाई ऊपर पहुँच गए। फिर वे टहनी और तने के बीच आराम से बैठ गए और दोनों हाथों को आगे बढ़ाने लगे सबसे बड़े नारियल को तोड़ने के लिए। ज़िक, पैर फिसल गए। भीखू भाई ने एकदम से नारियल को पकड़ लिया। उनके दोनों पैर हवा में झूलते रह गए।
ओ माँ, अब मैं क्या करूँ?
भीखू भाई चिल्लाने लगे।
अरे भाई, मदद करो।
उन्होंने नीचे खड़े माली से विनती की। माली ने कहा,
वो मेरा काम नहीं काका, मैंने सिर्फ़ नारियल लेने की बात की थी, बाकी सब तुम्हारे और तुम्हारे नारियल के बीच का मामला है।
पैसे नहीं, खरीदना नहीं, बेचना नहीं और मदद नहीं, सब कुछ मुफ्त।
तभी ऊँट पर सवार एक आदमी वहाँ से गुजरा।
अरे ओ,
भीखू भाई जोर-जोर से बुलाने लगे।
ओ ऊँट वाले, मेरे पैर वापस पेड़ पर टिका दो ना, बड़ी मेहरबानी होगी।
ऊँट वाले ने सोचा,
चलो मदद कर देता हूँ। मेरा क्या जाता है।
ऊँट की पीठ पर खड़े होकर उसने भीखू भाई के पैरों को पकड़ लिया। ठीक उसी समय ऊँट को हरे-हरे पत्ते नजर आए। पत्ते खाने के लालच में ऊँट ने गर्दन झुकाई और अपनी जगह से हट गया। बस वो आदमी ऊँट की पीठ से फिसल गया। अपनी जान बचाने के लिए उसने भीखू भाई के पैरों को कसकर पकड़ लिया। अब दोनों क्या करते? इतने में एक घुड़सवार आया।
अरे संभलो छो,
पेड़ से लटके दोनों पुकारने लगे।
सुनो भाई, कोई बचाओ,
बचाओ!
घुड़सवार को देखकर भीखू भाई ने दुहाई दी।
ओ मेरे भाई, मुझे पेड़ पर वापस पहुँचा दो।
हम्म, एक मिनट भी नहीं लगेगा। मैं घोड़े की पीठ पर चढ़कर इनकी मदद कर देता हूँ।
ये सोचकर घुड़सवार घोड़े पर उठ खड़ा हुआ। लेकिन कौन कहता है कि घोड़ा ऊँट से बेहतर है? हरी-हरी घास दिखाई देने पर तो दोनों एक जैसे ही हैं। घास के चक्कर में घोड़ा जरा आगे बढ़ा और छोड़ चला अपने मालिक को ऊँट वाले के पैरों से लटकते हुए। एक, दो और अब तीनों के तीनों झूलते रहे नारियल के पेड़ से।
काका, काका, कस के पकड़े रहना। हाँ।
घुड़सवार ने पसीना पसीना होते हुए कहा।
जब तक कोई बचाने वाला ना आए, कहीं छोड़ ना देना। मैं, मैं आपको सौ रुपए दूँगा।
काका काका,
अब ऊँट वाले की बारी थी।
मैं आपको दो सौ रुपए दूँगा, लेकिन नारियल को छोड़ना नहीं।
सौ और दो सौ, बाप रे बाप, तीन सौ रुपए।
भीखू भाई का सिर चकरा गया।
इतना इतना सारा पैसा!
<laughs> खुशी से उन्होंने अपनी दोनों बाहों को फैलाया और नारियल गया हाथ से छूट। धड़ाम से तीनों ज़मीन पर गिरे।
हाय।
घुड़सवार, ऊँट वाला और भीखू भाई। भीखू भाई अपने आप को संभाल ही रहे थे कि एक बहुत बड़ा नारियल उनके सिर पर आ फूटा। <laughs> बिल्कुल मुफ़्त।
अगर आप ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, शेयर एंड लाइक करना ना भूलें।